हेलो स्टुदेंट्स, वेलकम तो विद्धिय इंस्टिट्यूट, क्लास 12 रिलेशन फंक्षन, NCRT का एक्जम्पल 12 करेंगे आज की ग्लाफ में, के लिए फंक्षन, फंक्षन की वैल्यू है, इसके इंदर रखा जाएगा, और अगर एक्षन की वैल्यू तो इसके इंदर रखा जाएगा, वन वन एंड ओन्टू, ठीक है, तो वन वन एंड ओन्टू दोनों दिखाना है, तो मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ, दोनों स्टेप्स में क्या करना है, सबसे पहले, अगर हम यह लेते हैं, कि एक्स वन और एक्स टू दो नैच्रल नंबर हैं, डोमेन में, if x1 and x2 are both even number, belongs to domain, such that fx1 equal to fx2, सबी को पता होना चाहिए, कि वन वन के लिए हमें क्या दिखाना, होता है, कि अगर x1 और x2 दो अलग-अलग element हैं, और उन दोनों की image सेम है, तो अगर दोनों की image सेम है, तो function जोई 1-1 नहीं है, तो हमें दिखाना है, कि x1 और x2 दोनों equal हैं, तो अगर दोनों even number है, तो fx1 हमारा इसके अंदर रखा जाएगा, और x2 भी इसके अंदर रखेंगे, तो यह cancel हो गया, तो x1 equal to x2, यानि fx1, fx2 के equal है, तो x1, x2 के equal है, यानि इस case में जो हमारा function है, वो 1-1 है, है ना, similarly, अगर x1 और x2 बोथ odd number हैं, तो यहाँ पर भी हम यही कर सकते हैं, fx1, fx2 के equal होने का मतलब, odd वाले में रखेंगे अब की बार, तो यह cancel हो गया, तो x1 equal to x2, तो यहाँ पर भी हमारा यही आ गया, अब जो हैं पर problem में आपको वो यह समझनी है, कि अगर x1 और x2 दोनों different है, एक even है और एक odd है, if x1 is even and x2 is odd, है ना, और इसका positive भी कर सकते हैं, यह दोनों अगर equal है, तो clear सी बात है, sorry, यह एक even और एक odd है, इसका मतलब यह है, कि x1 और x2 पहले से हमें पता है कि equal नहीं है, जब x1 even है और x2 odd है, तो इसका मतलब दोनों equal नहीं है, तो अब हम क्या करते हैं, जो हमने first part में कियाता है, हाँ पर उसका उल्टा होगा, first part में हमने क्या किया था, कि x1 और x2 को equal दिखा दिया था, अगर fx1 और fx2 equal है, यहाँ पर हमें पहले से ही पता है कि x1 और x2 equal नहीं है, तो हम यह दिखाएंगे कि fx1 और fx2 भी equal नहीं है, तो fx1 का मतलब x को हमने even लिया है, तो इसके अंदर रखेंगे, नीचे वाले के अंदर, तो यह कितना आ गया, x1 minus 1, इसमें रखेंगे x2 plus 1, 2 आ गया, तो यहाँ पर एक बात समझने किये कि इन दोनों का जो difference है वो even number है, which is not possible, क्यों possible नहीं है, क्योंकि difference of even and odd is not even, even और odd natural number का जो difference होता है, वो even number नहीं होता है, इसका मतलब fx1 not equal to fx2, तो यहाँ पर हमने यह बात समझने किये बड़ा ध्यान से, कि अगर x1 और x2 equal नहीं है, तो fx1 और fx2 भी equal नहीं है, उपर हमने क्या दिखाया था, कि अगर fx1 और fx2 equal हैं, तो x1 और x2 भी equal हैं, तो तीनों केस में हमारा function जो है, one one प्रूव हो गया, तो हम लिख सकते हैं, fx is one one, अब हमें उन्टू चेक करना है, तो उन्टू के लिए हमें क्या देखना होता है, कि जो डोमेन है, मैं जब अच्छे से explain करने को इसकरता हूँ, यहां पर भी natural number और यहां पर भी natural number है, उन्टू के लिए हमें दिखाना होता है, कि इधर कोई भी element फिरी नहीं है, तो अब जड़ा ध्यान से देखेंगे, अगर हम x की value one लेते हैं, यानि odd number लेते हैं, तो कितना आएगा one plus one two, तो one किस से related है, two से, यह से related हो गया है, अगर हम लेते हैं, x की value two, तो answer आएगा one, आप देख सकते हैं, थिरी लेंगे, x की value अगर हम three लेंगे, odd number, तो three plus one, four आएगा, और four लेंगे, तो three आएगा, तो इस तरह से हम यह देख रहे हैं कि, जो भी हम natural number ले रहे हैं, उसके लिए natural number ही आएगा, तो यानि जो range है, वो हमारी natural number हो गई, लेकिन यह इस तरह से प्रोपर method नहीं माना जाएगा, हम इसको अच्छे से करके दिखाएंगे, क्योंकि यह तो example हो गया, तो check करते हैं, let n belongs to co domain, मान लेते हैं, कि co domain में n एक number है, और वो जो number है वो even है, तो आप दिखान से देखो, जो भी हाँ पर हमारी even number है, 2, 2, 4, उसकी pre-image क्या है, 2 की pre-image 1 है, 4 की pre-image 3 है, यानि जो भी हाँ पर number है, उससे कम हमारी इसकी pre-image है, तो हम इसको ऐसे कर सकते हैं, then, there exists, अगर n इवन नमबर लेते हैं, तो उससे कम, belongs to domain, such that, अब देखो, जो हमारा domain है, उसमें हम अगर n-1 रखते हैं, तो, n अगर even number है, तो n-1 ओर नमबर होगी, यह तो old number है, तो इसको अगर हम रखेंगे, तो किसमें रखा जाएगा, उपर वाले में, x plus 1 में, तो यहाँ पर रखते हैं, n plus, oh sorry, n-1, x की जगे हमने, n-1 पुट किया, plus 1, तो यह कट गया, तो n आ गया, तो इससे क्या मतलब निकला हमारा, कि अगर code domain में, कोई even number है, तो domain में, उसके लिए एक number है, जिसको हम कहेंगे, n-1, जिससे की, वोई number आ रही है, जो हमें चाहिए, even number चाहिए, तो उससे कम एक code number इधर हैगी, जिसकी उसमें image है, अब similarly, अगर हम यहाँ पर लेते हैं, code number, 1, तो आप देखोगे, कि 1 किस related है, 2 से, 3 किस related है, 4 से, तो एक ज़्यादा सरी related है, तो अब यहाँ पर मैसे करते हैं, let n belongs to, code domain, and n is odd, code domain में से हमने, एक बार even number ले ली, एक बार odd number ले ली, तो अब odd number के लिए चेक करते हैं, there exists, जो भी हम natural number लेते हैं, odd number, तो उससे एक ज़्यादा इधर पर image है, तो n प्लस वन बिलोंग्स टू डोमेन, such that, अब देखो, f में हम n प्लस वन रखेंगे, अगर n odd number है, तो n प्लस वन क्या हो गई, एक even number है हमारी, क्योंकि जब odd में one प्लस करते हैं, तो even हो जाती है, अब even number है, तो किसमें रखना होगा इसको हमें, x-1 में, तो n आ गया, तो हमने दोनों ही case में दिखा दिया, कि जो co-domain है, उसमें अगर हम even number लेते हैं, तो उसके लिए भी domain में odd number है, और अगर कोई दर से हम odd number लेते हैं, तो उसके लिए एक even number domain में है, तो इसका मतलब हम यह कह सकते हैं, Every element of co-domain have some pre-image, यानि हर element की pre-image है, in domain, hence, therefore, fx is on to, तो on to भी है, और उपर हमने बता दिया था कि one one भी है, तो one one and on to, दोनों हो गया, तो थोड़ा मुश्किल question था, लेकिन उम्मीद्या सभी को आ गया हो का समझ में, अब इस screen पर relation and function की playlist नजर आ रही होगी, महाँ साब इसके और भी question देख सकते हैं, Thank you very much, अगर,